वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर 9-11 हमले के बाद आतंकी ओसामा बिन लादेन अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन बन गया था। माना जाता है कि इसी घटना के बाद अमेरिका ने लादेन को हर हाल में ठिकाने लगाने की ठान ली थी। फिर अमेरिका ने कई सालों तक पूरी दुनिया में उसके लिए तलाशी अभियान चलाए रखा। हालाँकि इस काम में सफलता हाथ लगी अमेरिका के राष्ट्रपति रहे बराक ओबामा को, जिनके नेतृत्व में इस पूरी योजना को 2 मई 2011 को अंजाम दिया गया था। कई सालों तक चली खोज और खुफिया एजेंसियों की जाँच पड़ताल में पता चला कि ओसामा बिन लादेन पाकिस्तान के एबटाबाद में है। ओसामा ने अमेरिकी खुफिया एजेंसी सीआईए के साथ मिलकर योजना पर चर्चा की और रेड करने को कहा। इस खतरनाक मिशन को Operation Neptune Spear नाम दिया गया। इसके तहत नेवी सील कमांडो को 2 मई 2011 में टारगेट पर रेड करनी थी। साथ ही आदेश था कि उन्हें ओसामा को जिंदा या मुर्दा लेकर आना है। 9-11 हमले के बाद अमेरिका ने ओसामा और अलकायदा के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया। अफगानिस्तान में अलकायदा और तालिबानी आतंकियों को चुन चुन कर मारा गया। दस साल चले ऑपरेशन में अमेरिका ने आतंकियों को मौत की नींद सुला दिया। फिर भी एक कसक अमेरिका को रह गई कि इस हमले का मास्टरमाइंड अभी भी नहीं मारा गया। कई प्रयासों के बाद भी ओसामा उसकी गिरफ्त से बाहर था। लेकिन जब अमेरिका को ओसामा बिन लादेन के पाकिस्तान में छिपे होने की खबर मिली तो इसके बाद अमेरिका ने Operation Neptune Spear शुरू किया। इस पूरे ऑपरेशन को व्हाइट हाउस के सिचुएशन रूम में लाइव चलाया गया, जिसे ओबामा समेत कई बड़े सैन्य अधिकारी देख रहे थे। करीब दो दर्जन नेवी सील्स के जवान दो हेलीकॉप्टर में बैठकर टारगेट की तरफ उड़ चले। कुछ देर बाद ये हेलीकॉप्टर एबटाबाद में ओसामा के ठिकाने के ऊपर जा पहुँचा और फिर नेवी सील्स के कमांडो ने नीचे उतरकर ठिकाने को घेर लिया। इतने में ही एक आतंकी की नजर इन कमांडो पर पड़ी और उसने फायरिंग शुरू कर दी। इमारत के तीसरे माले पर एक कमरे का दरवाजा बंद था। धीरे धीरे कदमों से बढ़े एक नेवी सील्स के कमांडो ने एक दरवाजे को निशाना बनाया और फिर इसे तोड़ दिया। दरवाजा खुलते ही उसे सामने अपना टारगेट ओसामा बिन लादेन दिखा। उसने बिना एक पल गवाए ओसामा पर फायर कर दिया। चंद सेकंड के भीतर दुनिया भर में आतंक का पर्याय रहा आतंकी ओसामा बिन लादेन बेजान जमीन पर जा गिरा। फिर अमेरिका का Operation Neptune Spear पूरा हो गया। Operation Neptune Spear को इतना गोपनीय रखा गया था कि इसकी भनक पाकिस्तान को भी नहीं थी। इस ऑपरेशन को अमेरिकन नेवी सील के कमांडो ने अंजाम दिया था। ओसामा को मारने के लिए करीब 25 सील कमांडो ने छह अमेरिकी हेलीकॉप्टर में अफगानिस्तान से उड़ान भरी। 90 मिनट के सफर के बाद पाकिस्तान के इस्लामाबाद से 120 किलोमीटर दूर एबटाबाद में यह हेलीकॉप्टर उतरते हैं और 46 मिनट तक ये ऑपरेशन चलता है। Bureau report, Janbhavana Times.